हेलो दोस्तों सागा थे आपका हमारे यट्यूब चैनल पर तो गाइस आज की सोड़ों में मैं आपको बताने वाले हैं कि अगर इन्फिनिक्स मुवाइल में प्ले इस्टोर से कोई भी एप इंस्टोल नहीं हो रहा है अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो वडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है देखिए मोवाइल के सेटिंग में जाना है मोबाइल के सेटिंग में जाने के बाद आप सर्च बार में अगर रहागा आपके फोने सिर्च बार तो किलिक करकी लिखना आएप जैसे ही आएप लिखेंगे तो आएप लिश्ट या आएप मेनेजमेंट नम की सेटिंग मिल जाएगे आप थोड़ा चेक करने नीचे उपर देखकर तो जहाँ पर भी मिले app list या app management आपको इस पर क्लिक करना है और app list पर क्लिक कर देना है जहाँ पर सभी app रहते हैं आप यहाँ पर आ जाएंगे अगर आपके phone में search वाला option नहीं है या फिर आप search नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं आपको देखे setting में जाना है फिर आपको आजाना है नीचे और यहाँ पर एक setting मिलेगी app management आप manager नाम की जहाँ पर सभी app रहते हैं या apps नाम की रहेगी तो आपको इस पर क्लिक करना है फिर app list पर क्लिक करना है देखिए वहीं पर हम आ चुके हैं अब यहाँ पर आने के बाद आपको आना है जी पर जहाँ Google Play Store मिलेगा तो यहाँ पर है Google Play Store Google Play Store पर क्लिक करना है फिर storage usage पर क्लिक करना है यहाँ से clear case और clear data और okay कर देना है ओके करने एक बाद बैकाना है देखिए storage usage या storage लिखा रहेगा आपको इस पर क्लिक करके से clear कर देना है clear data जैसे कर देंगे बैकाना है फिर force store पर क्लिक करके force store पर क्लिक कर देना है फिर बैकाना है फिर Google Play Services पर क्लिक करना है फिर आपको storage, usage पर क्लिक करना है इसके भी storage पर क्लिक करना है clear cache करना है फिर clear data और फिर यहाँ पर clear data और ok कर देना है जैसे ok कर देंगे back आना है अब यहाँ पर देखिए सभी app तो यहाँ पर हैं अब guys जो जो app आप अपने phone में use नहीं करते हैं और आपने install किया है उस app को install कर दीजिए, delete कर दीजिए क्योंकि आपका जो е phone भर चुका है इसलिए app install नहीं हो रहा है तो यहाँ पर जो app आप use नहीं करते हैं उन्हें यहाँ से uninstall कर दीजिए देखिए, app पर कलिक करना है फिर uninstall पर कलिक करना है फिर ओके कर देना है आपके फोन से आप डिलीट हो जाएगा देखिए हो चुका है इस प्रकार आप चेक कर लेना सभी आप को किस आप को आप यूज करते हैं किस आप को नहीं करते हैं जिस आप को नहीं करते हैं उसे डिलीट कर देना डिलीट करने के बाद आपको simply बैक आना है अभी देखिए बैक आने के बाद अब playstore को ऊपन करना है और जिस app को आप install करना चाफ़े हैं अब यहाँ पर आप ऊसे search की जिए search करने के बाद install पर कलिक कीजिए और यहाँ पर भी देखना आप इप install हो जाएगा यहां पर guys देखिए देखिए आप इंस्टॉल हो रहा है और अब हम इसे ओपन करके इसे चला सकते हैं अगर फिर भी प्रॉलम सही नहीं हो रहा है तो आप चाहें तो अपने मुवाइल के पाउर बटन को दबा के रखेंगे तो यहाँ पर रिस्टाट या डिबूट को आप्शन मिल लियाग अपने मुवाइल को रिस्टाट या डिबूट भी कर सकते हैं और इस तरीके से आप सही कर सकते हैं तो आज के दूम बस इतना ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक्यू